हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आपके अपने YouTube channel GS SAAR study में। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग भारत की जनगणना से संबंधित प्रश्नों को देखेंगे। भारत की जनगणना 2011 में हुई थी, उसके बाद हर दस वर्ष के अंतराल पर यह जो है गठित की जाती है। चलिए अपने प्रश्नों की तरफ बढ़ते हैं। पहला प्रश्न है, जनगणना का दायित्व किसके पास है? तो दोस्तों, इसका अर्थ है कि भारत में जनगणना कराने की शक्ति किसके पास है? तो दोस्तों, इस प्रश्न का सही आंसर होगा केंद्र सरकार। जी हाँ दोस्तों, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर एक, केंद्र सरकार। जनगणना का दायित्व केंद्र सरकार के पास है, जिसको केंद्रीय गृह मंत्रालय पूरा कराता है। ये इसके बारे में संविधान में अनुच्छेद 246 में दिया गया है दोस्तों, आर्टिकल 246 में इसका विधान है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, जनगणना से संबंधित उच्चतम अधिकारी कौन है? तो इसका सही आंसर होगा महापंजीयक एवं जनगणना आयुक्त। जनगणना से संबंधित भारत में उच्चतम अधिकारी है भारत का महापंजीयक व जनगणना आयुक्त। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, भारत में जनगणना की शुरुआत कब हुई थी? तो भारत में पहली बार जनगणना की शुरुआत हुई थी उन्नीस सौ सॉरी दोस्तों अठारह सौ बहत्तर में। किसके शासन का उस समय लॉर्ड मेयो जो थे उनका कार्यकाल था भारत में। ये ब्रिटिश राज के समय की बात है। तो सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर तीन, अठारह सौ बहत्तर। अगला प्रश्न देखते हैं, भारत में नियमित जनगणना कब हुई थी? तो दोस्तों, जब हमने इसके पहले जो प्रश्न देखा कि भारत में जनगणना की शुरुआत कब हुई थी, तो अठारह सौ बहत्तर में, लेकिन कोई ये निश्चित नहीं था कि अगली जनगणना हम लोग के देश में कब होगी। तो जब नियमित जनगणना की शुरुआत हुई तो वो हुई थी अठारह सौ इक्यासी में दोस्तों। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर टू, अठारह सौ इक्यासी। भारत में नियमित जनगणना की शुरुआत लॉर्ड रिपन के कार्यकाल में हुई थी। ये पॉइंट आपको याद रखना है दोस्तों। उस समय किसका कार्यकाल था भारत में? ब्रिटिश गवर्नर लॉर्ड रिपन का। ठीक है दोस्तों, अठारह सौ इक्यासी में। अगला प्रश्न देखते हैं, स्वतंत्र भारत भारत की पहली जनगणना के समय जनगणना आयुक्त कौन थे? तो दोस्तों, स्वतंत्र भारत की पहली जनगणना कब हुई थी? उन्नीस सौ इक्यावन में। जब भारत आज़ाद हुआ उसके बाद पहली जनगणना हुई थी उन्नीस सौ इक्यावन में, और उस समय जनगणना आयुक्त थे R A Gopala Swami. R A Gopala Swami जनगणना आयुक्त थे उन्नीस सौ इक्यावन में, जब भारत में स्वतंत्रता के प्राप्ति के पश्चात जनगणना की गई थी। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर दो। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, भारत में जनगणना का विभाजक वर्ष क्या है? तो दोस्तों, विभाजक वर्ष को पहले हम लोग समझ लेते हैं कि <clears throat> 1911 और 1921 के जो बीच का दशक था हम लोगों का भारत में, उसमें जनसंख्या की दशकीय वृद्धि दर निगेटिव चली गई थी दोस्तों, यानी जनसंख्या में वृद्धि नहीं हुई थी बल्कि जनसंख्या में कमी आ गई थी 1911 से लेके 1921 के बीच में, ये जो 10 सालों का अंतर था। तो ये कितनी निगेटिव चली गई थी? Minus zero point three one percent. ये आपको याद रखना है दोस्तों, कितना निगेटिव गया था? Minus zero point three one percent. ठीक है, इस समय इस 10 सालों में भारत की जनसंख्या में 77 लाख की कमी आ गई थी। इसीलिए 1921 को जो जनगणना की गई थी उसी वर्ष को भारत में जनगणना का विभाजक वर्ष कहा जाता है। ये आपको याद रखना है। आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा विभाजक वर्ष कौन सा है, तो आप कहेंगे, आपका आंसर होगा 1921, 1921। ठीक है दोस्तों, अगला प्रश्न देखते हैं। जनगणना 2011 स्वतंत्र भारत की कौन सी जनगणना है? दोस्तों, जैसा कि हम लोगों ने पढ़ा इसके पहले कि भारत में जनगणना की शुरुआत कब से हुई है? अठारह सौ बहत्तर से। और नियमित जनगणना की शुरुआत कब से हुई है? अठारह सौ इक्यासी से, यानी अठारह सौ इक्यासी के बाद से प्रत्येक दस वर्ष में जनगणना की जा रही है। लेकिन स्वतंत्रता, स्वतंत्र भारत की जनगणना कौन सी है? 2011 वाली। ठीक है दोस्तों, तो ये सातवीं जनगणना है दोस्तों। वर्ष 2011 में जो जनगणना की गई है वो स्वतंत्र भारत की सातवीं जनगणना है दोस्तों। अब क्वेश्चन आपसे ये भी पूछ, पूछा जा सकता है कि ये जनगणना 2011 भारत की कितने नंबर की जनगणना है दोस्तों? तो आपका आंसर क्या होगा? पंद्रहवीं जनगणना दोस्तों। अब तक भारत में पंद्रह बार जनगणना की जा चुकी है। 2011 की जो जनगणना हुई थी वो भारत की पंद्रहवीं जनगणना है दोस्तों। लेकिन स्वतंत्र भारत की कितने नंबर की जनगणना है? सातवीं। तो आपका इस प्रश्न का आंसर होगा ऑप्शन नंबर तीन, सातवीं। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, एक पॉइंट इसमें और भी है कि जनगणना 2011 जब की गई तो उस समय जनगणना आयुक्त कौन थे? सी चंद्रमौली। ये भी आपको याद रखना है, सी चंद्रमौली जनगणना आयुक्त थे इस समय। ठीक है दोस्तों, ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न देखते हैं, जनगणना 2011 का शुभंकर क्या था? तो दोस्तों 2011 में जो जनगणना कराई गई थी उसका शुभंकर था प्रगणक शिक्षिका। दोस्तों, ये आपको याद रखना है कि प्रगणक शिक्षिका ही जो है इसका शुभंकर था। अगर आपको ऑप्शन में कहीं प्रगणक शिक्षक दिख जाए तो वो आपका आंसर सही नहीं होगा, प्रगणक शिक्षिका ही सही आंसर है। ठीक है दोस्तों, और इसका आदर्श वाक्य क्या था? हमारी जनगणना हमारा भविष्य। ये भी आपको याद रखना है, आपसे ये एग्जाम में पूछा जा सकता है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, भारत में पहली बार एनपीआर कब तैयार किया गया? तो दोस्तों आपको पता होगा अभी हाल में ही 2019-20 में बहुत बवाल मचा हुआ है कि एनपीआर, एनआरसी और इस सब चीज़ों को लेके। तो एनपीआर भारत में पहली बार कब तैयार किया गया था दोस्तों? तो ये जनगणना जो 2011 की हुई थी दोस्तों, उसमें ही एनपीआर तैयार किया गया था। एनपीआर का फुल फॉर्म क्या है? राष्ट्रीय जनसंख्या रजिस्टर। ठीक है, इसमें जो है एनपीआर है क्या एक्चुअल में? एनपीआर में 15 विवरण जो हैं वो दर्ज किए जाते हैं किसी भी साधारण मनुष्य के लिए, और 15 वर्ष से ऊपर के लोगों का बायोमेट्रिक आंकड़ा भी एकत्र किया जाता है। इसी को एनपीआर कहते हैं। एक्चुअली में है ये जनगणना जो रजिस्टर लेके चलते हैं ये लोग जनगणना करने वाले, उसी के तथ्य हैं, लेकिन उसको एक नया नाम दे दिया गया 2011 में एनपीआर। ठीक है दोस्तों, ये कब तैयार किया गया पहली बार भारत में? 2011 में। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर दो। अगला प्रश्न देखते हैं, जनसंख्या स्थिरता प्राप्त करने का लक्ष्य कब तक का है? तो दोस्तों जनसंख्या स्थिरता जो है राष्ट्रीय जनसंख्या नीति 2000 के अनुसार जनसंख्या स्थिरता प्राप्त करने का लक्ष्य पहले कितना था? 2045 तक, यानी सन 2045 तक हमको जनसंख्या स्थिरता प्राप्त करनी थी। लेकिन अब जो है इसको बढ़ाकर कितना कर दिया गया है दोस्तों? तो अब प्रेजेंट टाइम पर इसको बढ़ाकर 2070 तक कर दिया गया है, यानी अब हमको 2070 ईस्वी तक जनसंख्या स्थिरता प्राप्त करनी है। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर तीन। अगला प्रश्न देखते हैं, जनगणना 2011 में भारत की कुल जनसंख्या में पुरुषों का प्रतिशत कितना है? तो दोस्तों भारत की कुल जनसंख्या जनगणना 2011 के अनुसार एक अरब इक्कीस करोड़ आठ लाख चौवन हजार नौ सौ सतहत्तर है। ठीक है, जनगणना 2011 के अनुसार ये प्रतिदिन बढ़ रही है। ठीक है, अब जनगणना होगी 2021 में, तब तक ये और बढ़ जाएगी। लेकिन जनगणना 2011 के अनुसार कितनी है? एक अरब इक्कीस लाख इक्कीस करोड़ आठ लाख चौवन हजार नौ सौ सतहत्तर। ठीक है दोस्तों, तो इसमें पूछा गया है कि पुरुषों का प्रतिशत कितना है, तो इसमें पुरुषों का प्रतिशत है इक्यावन दशमलव चार सात प्रतिशत। ठीक है दोस्तों, तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर दो, fifty one point four seven percent. ठीक है, और महिलाओं का प्रतिशत अगर पूछा जाएगा आपसे तो कितना आंसर होगा आपका? Forty eight point five three percent, ये महिलाओं का प्रतिशत है।
पुरुष कितने हैं? इक्यावन दशमलव चार सात प्रतिशत। और महिलाएँ कितनी हैं? अड़तालीस दशमलव पाँच तीन प्रतिशत। ठीक है दोस्तों, अगला बढ़ते हैं प्रश्न की तरफ। भारत की जनसंख्या विश्व की जनसंख्या का कितने प्रतिशत है? तो भारत की जनसंख्या विश्व की जनसंख्या का सत्रह दशमलव पाँच प्रतिशत है। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, सत्रह दशमलव पाँच परसेंट। अगला प्रश्न देखते हैं। जनगणना 2011 के अनुसार भारत की जनसंख्या की वार्षिक वृद्धि दर क्या है? तो दोस्तों, जो हर साल जनसंख्या बढ़ रही है अपने यहाँ भारत में, उसकी जो दर है वार्षिक वृद्धि दर, वो पूछा गया है इस प्रश्न में हम लोगों से। तो वार्षिक वृद्धि दर जो है वो जनगणना 2011 के अनुसार 1.64 परसेंट है दोस्तों। इसके पहले जो जनगणना हुई थी जन 2001 में, उसमें वार्षिक वृद्धि दर थी 1.97 परसेंट। ठीक है दोस्तों, और ये अब घट के कितनी रह गई है? 1.64 परसेंट। तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर तीन, 1.64 परसेंट। अगला प्रश्न देखते हैं। भारत में जनसंख्या की दशकीय वृद्धि दर कितनी है? तो दोस्तों, पिछले प्रश्न में हमने बात की कि वार्षिक वृद्धि दर कितनी है, और इस प्रश्न में पूछा जा रहा है कि भारत की जनसंख्या की दशकीय वृद्धि दर कितनी है। तो दोस्तों, भारत की जनसंख्या की दशकीय वृद्धि दर कितनी है? 17.7 परसेंट। दोस्तों, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर एक, 17.7 परसेंट। ये पिछली जनसंख्या में जब जनगणना की गई थी तब कितना था इसका? तब ये था 21.54 परसेंट। ठीक है, इसमें भी कमी दर्ज की गई है दोस्तों। आपको ये भी ध्यान रखना है कि इन दोनों का डिफरेंस भी कभी कभी पूछ सकता है। ठीक है दोस्तों, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। किस राज्य की जनसंख्या में दशकीय वृद्धि दर ऋणात्मक थी? यानी ऐसा कौन सा राज्य है जिसका जनसंख्या में दशकीय वृद्धि दर जो थी निगेटिव पाई गई है। ठीक है, जहाँ पर जनसंख्या बढ़ने के बजाय जनसंख्या घट गई है, तो वो आंसर आपका होगा ऑप्शन नंबर तीन, नागालैंड। दोस्तों, नागालैंड की जनसंख्या में जो दशकीय वृद्धि दर है वो निगेटिव पाई गई है। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। जनगणना 2011 के अनुसार भारत का जनसंख्या घनत्व कितना है? तो भारत का जनसंख्या घनत्व 2011 की जनगणना के अनुसार कितना है? तीन सौ बयासी व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर टू, 382 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। तो जनसंख्या घनत्व कैसे निकालते हैं? एक वर्ग किलोमीटर का जो एरिया होता है उसमें कितने लोग रह रहे हैं वही हमारा जनसंख्या घनत्व होता है। ठीक है, तो एक वर्ग किलोमीटर मतलब एक किलोमीटर का ये एरिया, एक किलोमीटर ये, और इसमें इस एरिया में जितने भी लोग रह रहे हैं वो हमारा जनसंख्या घनत्व हो जाता है। ठीक है दोस्तों, अगला प्रश्न देखते हैं।
जनगणना 2011 में भारत में लिंगानुपात कितना है? तो दोस्तों भारत में लिंगानुपात कितना हो गया है? 943। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, नौ सौ तैंतालीस व्यक्ति। इसका मतलब होता है कि प्रति हजार पुरुषों पर कितनी महिलाएं अवेलेबल हैं, ये लिंगानुपात होता है। एक हजार पुरुषों पर कितनी महिलाएं हैं, यही इसी चीज़ को लिंगानुपात कहते हैं। तो भारत में कितना लिंगानुपात है? 943, यानी प्रति हजार पुरुषों पर 943 महिलाएं हैं। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। ग्रामीण क्षेत्र में न्यूनतम साक्षरता वाला राज्य कौन सा है? तो दोस्तों ग्रामीण क्षेत्र में न्यूनतम साक्षरता दर वाला राज्य है आंध्र प्रदेश। ठीक है दोस्तों, सबसे कम साक्षरता दर किस राज्य के ग्रामीण क्षेत्र में पाई जाती है? तो वो आंध्र प्रदेश है। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर एक, आंध्र प्रदेश। सॉरी दोस्तों, आंध्र प्रदेश। ठीक है, इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर तीन, आंध्र प्रदेश। ठीक है दोस्तों, अच्छा, सबसे ज़्यादा साक्षरता दर कहाँ पाई जाती है, ये भी पूछा जा सकता है। ग्रामीण क्षेत्र में न्यूनतम साक्षरता दर तो आंध्र प्रदेश में हो गई। और अगर आपसे पूछा जाए कि सर्वाधिक साक्षरता दर ग्रामीण क्षेत्र में रखने वाला राज्य कौन सा है, तो वो है केरल। ये भी आपको याद रखना है, केरल में सर्वा ग्रामीण क्षेत्रों में सबसे ज़्यादा साक्षरता दर पाई जाती है। ठीक है दोस्तों, अगला प्रश्न देखते हैं। शहरी क्षेत्र में न्यूनतम साक्षरता दर वाला राज्य कौन सा है? इसके पहले वाले प्रश्न में हमने चर्चा की कि ग्रामीण क्षेत्र में न्यूनतम साक्षरता दर वाला राज्य आंध्र प्रदेश है। ठीक है, अब यहाँ पूछा जा रहा है शहरी क्षेत्र में न्यूनतम साक्षरता दर वाला राज्य कौन सा है? तो इसका सही आंसर होगा उत्तर प्रदेश। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर एक, उत्तर प्रदेश। ठीक है दोस्तों, अगला प्रश्न देखते हैं। किस राज्य को पूर्ण साक्षर घोषित किया गया है? यानी ऐसा कौन सा राज्य है जहां पर 100 परसेंट के हिसाब से जो लिटरेसी रेट है वो 100 परसेंट के आस आसपास है। तो दोस्तों ऐसा एक राज्य है केरल। यहाँ इस राज्य को, केरल राज्य को पूर्ण साक्षर घोषित किया गया है जनगणना 2011 में। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर तीन। अगला प्रश्न देखते हैं। भारत की जनसंख्या में ग्रामीण जनसंख्या का क्या प्रतिशत है? यानी भारत की टोटल जनसंख्या जितनी है उसमें कितने परसेंट लोग ऐसे हैं जो ग्रामीण परिवेश में निवास करते हैं? ठीक है, तो कितना है? 68.8 परसेंट। भारत की टोटल जनसंख्या का अड़सठ दशमलव आठ परसेंट जो व्यक्ति है वो ग्रामीण परिवेश में निवास करता है। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर चार। तो अब आपसे ये भी प्रश्न पूछा जा सकता है कि नगरीय जनसंख्या का प्रतिशत कितना है भारत में? तो नगरीय जनसंख्या कितनी है भारत में? इकतीस दशमलव दो प्रतिशत, ठीक है। इसका नगरीय जनसंख्या पूछी जाएगी तो आपका आंसर होगा इकतीस दशमलव दो प्रतिशत, और जब ग्रामीण जनसंख्या का प्रतिशत पूछा जाएगा तो आपका आंसर होगा सिक्सटी एट पॉइंट एट प्रतिशत, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, सर्वाधिक जनसंख्या किस राज्य की है? तो दोस्तों जनसंख्या सर्वाधिक किस राज्य की है? उत्तर प्रदेश की है दोस्तों। सबसे सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाला राज्य है उत्तर प्रदेश, ठीक है। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर एक, उत्तर प्रदेश। आपको दोस्तों एक ये और पता होना चाहिए कि नंबर दो, नंबर तीन पे कौन से राज्य हैं जनसंख्या में के मामले में। तो नंबर एक पर तो हो गया आपका उत्तर प्रदेश, ठीक है, नंबर एक पे हो गया उत्तर प्रदेश। नंबर दो पे कौन सा राज्य आता है? महाराष्ट्र जो है नंबर दो पर है जनसंख्या के मामले में। फिर नंबर तीन पर आता है आपका बिहार और नंबर चार पर आता है पश्चिम बंगाल। तो ये चारों आपको याद रखने हैं दोस्तों, ठीक है। ये ऊपर से लेके नीचे जो क्रम चल रहा है ये इसी तरीके से रहेगा। नंबर एक पर जनसंख्या के मामले में उत्तर प्रदेश, नंबर दो पे महाराष्ट्र, नंबर तीन पर बिहार, नंबर चार पर पश्चिम बंगाल, ठीक है दोस्तों। अगला प्रश्न देखते हैं, न्यूनतम जनसंख्या किस राज्य की है? तो अभी हमने पढ़ा सर्वाधिक जनसंख्या, अब न्यूनतम जनसंख्या की बात चल रही है दोस्तों। तो न्यूनतम जनसंख्या किस राज्य की है? न, तो उसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर एक, सिक्किम की। सिक्किम एक ऐसा राज्य है जिसमें न्यूनतम जनसंख्या पाई जाती है भारत में, ठीक है। उसके बाद उस सिक्किम से अधिक जनसंख्या किस राज्य की है? मिजोरम की है। फिर उसके बाद अरुणाचल प्रदेश आता है और फिर गोवा। तो ये भी आपको चारों राज्यों को याद रखना है। सबसे कम जनसंख्या वाला राज्य सिक्किम, उससे ज़्यादा जनसंख्या मिजोरम की, उससे ज़्यादा अरुणाचल प्रदेश की और फिर उससे ज़्यादा गोवा की। आपसे यही पूछा सकता है कि सेकंड लास्ट राज्य कौन सा है जनसंख्या के मामले में, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, सर्वाधिक दशकीय वृद्धि दर वाला राज्य कौन सा है? यानी ऐसा कौन सा राज्य है जिसकी जनसंख्या की दशकीय वृद्धि दर सबसे अधिक रही है दोस्तों, ठीक है। तो सर्वाधिक दशकीय वृद्धि दर वाला राज्य है आपका मेघालय दोस्तों। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, मेघालय। मेघालय की जनसंख्या में दशकीय वृद्धि दर सर्वाधिक थी, ठीक है। और न्यूनतम दशकीय वृद्धि दर वाला राज्य भी आपसे पूछा जा सकता है एग्जाम में, तो वो कौन सा है? नागालैंड। नागालैंड की दशकीय वृद्धि दर सर न्यूनतम थी और मेघालय की सर्वाधिक थी दोस्तों, ये आपको याद रखना है।
अगला प्रश्न देखते हैं, न्यूनतम जनसंख्या घनत्व किस राज्य का है? तो दोस्तों न्यूनतम जनसंख्या घनत्व है अरुणाचल प्रदेश का। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश का जनसंख्या घनत्व न्यूनतम है भारत में। और अधिकतम किस राज्य का जनसंख्या घनत्व है? बिहार का। तो जनसंख्या घनत्व के मामले में सर्वाधिक नंबर है बिहार के, यानी सबसे ज़्यादा जनसंख्या घनत्व बिहार का है और सबसे कम जनसंख्या घनत्व अरुणाचल प्रदेश का है दोस्तों, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, सर्वाधिक लिंगानुपात किस राज्य में है? तो सर्वाधिक लिंगानुपात जो है वो केरल में है दोस्तों। यहाँ पर प्रति हजार पुरुषों पर महिलाओं की संख्या 1100 के ऊपर है दोस्तों, ठीक है। तो सर्वाधिक लिंगानुपात केरल राज्य में है। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर एक, केरल। और दोस्तों न्यूनतम लिंगानुपात यानी सबसे कम लिंगानुपात किस राज्य का है? हरियाणा का है दोस्तों, ठीक है। ये भी आपको पॉइंट याद रखना है। अगला प्रश्न देखते हैं, सर्वाधिक साक्षरता दर किस राज्य में है? तो सर्वाधिक साक्षरता दर केरल में है। अभी हम लोगों ने कुछ देर पहले एक प्रश्न किया था कि पूर्ण साक्षर राज्य कौन सा है, तो केरल है। तो साक्षरता दर किसकी सर्वाधिक होगी? केरल की, ठीक है। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, केरल। तो दोस्तों न्यूनतम साक्षरता दर वाला राज्य कौन सा होगा? बिहार, ठीक है। अगर आपसे एग्जाम में क्वेश्चन करता है कि न्यूनतम साक्षरता दर किस राज्य की है, तो वो बिहार की है दोस्तों, सर्वाधिक केरल की, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, न्यूनतम नगरीय जनसंख्या किस राज्य में पाई जाती है? तो दोस्तों न्यूनतम नगरीय जनसंख्या सिक्किम में पाई जाती है दोस्तों, ठीक है। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर तीन। और सर्वाधिक नगरीय जनसंख्या महाराष्ट्र में पाई जाती है दोस्तों, ठीक है। ये वाला क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा चुका है। सर्वाधिक नगरीय जनसंख्या किस राज्य में पाई जाती है? महाराष्ट्र में। और न्यूनतम नगरीय जनसंख्या सिक्किम में पाई जाती है, ठीक है दोस्तों। अगला प्रश्न देखते हैं, सर्वाधिक अनुसूचित जाति किस राज्य में रहती है? यानी जितने भी अनुसूचित जनजाति, सॉरी अनुसूचित जाति यानी एससी कैटेगरी वाले सर्वाधिक किस राज्य में रहते हैं? तो इसका सही आंसर है उत्तर प्रदेश, ठीक है। ऑप्शन नंबर एक, उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक अनुसूचित जाति यानी एससी जाति रहती है, ठीक है। और दोस्तों आपको ये भी याद रखना है कि किस राज्य में अनुसूचित जाति निवास नहीं करती, यानी एससी कैटेगरी के जाति वाले किस राज्य में नहीं पाए जाते हैं, ठीक है। तो वो हैं आपके नागालैंड और अरुणाचल प्रदेश। ये दो राज्य ऐसे हैं दोस्तों, नागालैंड और अरुणाचल प्रदेश, जिसमें एससी कैटेगरी का कोई भी बंदा नहीं निवास करता है, ठीक है। ये आपके जो आंकड़े हैं ये जनगणना 2011 के अनुसार हैं, ठीक है दोस्तों। अगला प्रश्न देखते हैं, सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति किस राज्य में रहती है? अभी हम लोगों ने पढ़ा कि अनुसूचित जाति के बारे में, यानी एससी के बारे में। अब यहाँ क्वेश्चन पूछ रहा है अनुसूचित जनजाति के बारे में, यानी एसटी के बारे में, शेड्यूल्ड ट्राइब्स के बारे में। तो दोस्तों, सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति जनसंख्या मध्य प्रदेश में निवास करती है। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर एक, मध्य प्रदेश में सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति की संख्या पाई जाती है। तो दोस्तों, एक पॉइंट इसमें और भी है कि किस राज्य में अनुसूचित जनजाति जो है निवास नहीं करती है, तो वो आपके ऑप्शन होंगे पंजाब और हरियाणा। ये दो राज्य ऐसे हैं जहां पर अनुसूचित जनजाति के कोई भी व्यक्ति निवास नहीं करता है। ये आंकड़े 2011 की जनगणना के अनुसार हैं। सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति की जनसंख्या कहाँ पाई जाती है? मध्य प्रदेश में। और पंजाब और हरियाणा में कोई भी अनुसूचित जनजाति का व्यक्ति निवास नहीं करता है। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं, किस केंद्र शासित प्रदेश की जनसंख्या सर्वाधिक है? तो दोस्तों, किस केंद्र शासित प्रदेश की जनसंख्या सर्वाधिक है? दिल्ली की। दोस्तों, जब हम बात कर रहे हैं केंद्र शासित प्रदेशों की, तो उसमें सर्वाधिक जनसंख्या है दिल्ली की, लेकिन जब हम राज्यों में बात करेंगे तो उत्तर प्रदेश की जनसंख्या ज़्यादा है, जैसा कि हम लोगों ने पिछले प्रश्नों में पढ़ा है। ठीक है, तो इस प्रश्न का आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर एक, दिल्ली। ठीक है, अच्छा, सर्वाधिक जब केंद्र शासित प्रदेश की जनसंख्या सर्वाधिक दिल्ली की है, तो न्यूनतम कहाँ की है दोस्तों? लक्षद्वीप की है। सर्वाधिक जनसंख्या दिल्ली की और न्यूनतम लक्षद्वीप की। दोस्तों, अगला प्रश्न देखते हैं, किस केंद्र शासित प्रदेश की जनसंख्या में दशकीय वृद्धि दर न्यूनतम थी? तो दोस्तों, लक्षद्वीप एक ऐसा केंद्र शासित प्रदेश है जिसकी जनसंख्या में दशकीय वृद्धि दर न्यूनतम पाई गई है। ठीक है, इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर एक। और सर्वाधिक कहाँ की जनसंख्या में पाई गई है दशकीय वृद्धि दर? दादरा और नागर हवेली। ठीक है, जब आपसे पूछा जाए कि केंद्र शासित प्रदेश जिसकी जनसंख्या में दशकीय वृद्धि दर न्यूनतम थी, तो आपका आंसर होगा लक्षद्वीप। और जब सर्वाधिक पूछा जाएगा तो आपका आंसर होगा दादरा नागर हवेली। अगला देखते हैं प्रश्न, किस केंद्र शासित प्रदेश का जनघनत्व सर्वाधिक है दोस्तों? ठीक है, तो सर्वाधिक जनघनत्व वाला केंद्र शासित प्रदेश है दिल्ली। ठीक है, इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर एक, दिल्ली। तो किस केंद्र शासित प्रदेश का जनघनत्व सर्वाधिक है? दिल्ली का। और न्यूनतम जनघनत्व वाला केंद्र शासित प्रदेश है अंडमान निकोबार द्वीप समूह। ये भी आपको याद रखना है दोस्तों। अगला प्रश्न देखते हैं, सर्वाधिक लिंगानुपात वाला केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? तो दोस्तों, सर्वाधिक लिंगानुपात वाला केंद्र शासित प्रदेश पुदुचेरी है दोस्तों। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर तीन, पुदुचेरी। और न्यूनतम लिंगानुपात वाला केंद्र शासित प्रदेश है दमन व दीव, ठीक है। दमन व दीव जो है वो न्यूनतम लिंगानुपात वाला केंद्र शासित प्रदेश है। अगला प्रश्न देखते हैं, न्यूनतम साक्षरता दर वाला केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? तो दोस्तों, न्यूनतम साक्षरता दर वाला केंद्र शासित प्रदेश है दादरा नागर हवेली, ठीक है। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर दो, दादरा नागर हवेली ऐसा केंद्र शासित प्रदेश है जिसकी साक्षरता दर न्यूनतम है केंद्र शासित प्रदेशों के बीच में, ठीक है। और सर्वाधिक साक्षरता दर वाला केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? लक्षद्वीप, ठीक है। ये भी आपको पॉइंट याद रखना है। दोस्तों, कुछ पॉइंट और हैं जो आपसे डिस्कस करने थे। अभी हम लोगों ने पढ़ा कि सर्वाधिक एससी जनसंख्या वाला राज्य कौन सा है? उत्तर प्रदेश, ठीक है, जहां पर सर्वाधिक एससी जनसंख्या निवास करती है। और सर्वाधिक एसटी जनसंख्या निवास करने करती है जिस राज्य में, वो है मध्य प्रदेश। तो इसी क्रम में कौन सा केंद्र शासित प्रदेश है, ठीक है, जिसमें कोई भी अनुसूचित जाति निवास नहीं करती है, यानी कोई भी एससी जो है कैटेगरी वाला बंदा निवास नहीं करता है, तो केंद्र शासित प्रदेश की जब बात की जाएगी तो लक्षद्वीप व अंडमान निकोबार द्वीप समूह ऐसे दो केंद्र शासित प्रदेश हैं जहां पर कोई भी अनुसूचित जाति का व्यक्ति निवास नहीं करता है, ठीक है। इसी तरीके से अनुसूचित जनजाति में ऐसे कौन से केंद्र शासित प्रदेश हैं जहां पर कोई भी अनुसूचित जनजाति यानी एससी, एसटी, शेड्यूल्ड ट्राइब्स का बंदा निवास नहीं करता है, तो वो है दिल्ली, चंडीगढ़ और पुदुचेरी। ये तीन केंद्र शासित प्रदेश ऐसे हैं जहां पर कोई भी एसटी कैटेगरी का बंदा निवास नहीं करता है। ये जनगणना 2011 के फैक्ट्स हैं, ठीक है दोस्तों। इसी के साथ हमारा ये वीडियो ख़त्म होता है जनगणना से संबंधित। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो, हमारे द्वारा प्रोवाइड की गई इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो, तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। GS SAAR Study आपका अपना YouTube channel. Thank you friends, मिलते हैं अपने अगले वीडियो पे।